हेलो फ्रेंड्स आओ आज हम कलर्स नेम सीखते हैं आज मेरे पास आइसक्रीम मोल्ड हैं, क्ले डो है और आइसक्रीम स्टिक्स हैं इन सब की सायता से हम कलर्स सीखेंगे और आइसक्रीम बना के भी देखेंगे चलो पहले हम ब्लू कलर का मोल्ड लेते हैं और इसमें हम आइसक लाइस और ब्लू कलर अब हम दो रंग की आँस्क्रीम मनाते हैं रेड्र और ब्लू अब इसको मिलानकी आँस्क्रीम स्टिक लगाते हैं और अच्छे सी प्रicip करते हैं जोजबी प्रेस करने के बाद एकस्टाเรา हम भाता देंगे हैं इसमें कौन कौन से रंग है, नीला और लाल रंग. जलो अब हम दूसरे डोल लेते हैं, यह है येलो मौल्ड, येलो कलर का आइस इसमें कौसरे कले डोल डालेजें़ हैं अहाँ, परपल, इसको दोनों तरफ लगालेंगे, अच्छे से प्रैस कर लेंगे, एक्षरा डोल अब ह येलो कलर गेंट के दोनों साइड लगाके अच्छे से इसे हम प्रेस करेंगे प्रेस करके स्टिक लगाके फिर से मोल्ट को प्रेस करेंगे और ये देखो तयार है हमारी दो रंग की आइस क्रीम कौन कौन से कलर पीला और परपल कलर पह देखने में किती तुंदर है ना ये है ट्राइंगल शेप की, कौन सी शेप ट्राइंगल शेप अहा, यमी लग गई है ना खाने में भी इसका मन कर रहा है, जैसे इसे खा जाएं भी अब हम दूसरा कौन सा मोल्ड ले ब्लू कलर, चलो ब्लू कलर का मोल्ड लेते हैं और इसमें हम एक और आइस के बनाते हैं ड्रेट कलर ड्रेट को हिंदी में लाल कहते हैं लाल रंग का इसमें हमने डो लगाया दोनों तरफ लगा लिया और अब लगाया हरी रंग का दो हरी को इंग्लिश में क्या कहते हैं अब हम तीज़ा करब लगाते हैं परपल करण इस तरह यह बनेगी हमारी तीन रंगी आइस क्रीम इस ट्रीक लगाके अच्छे से प्रえस करते हैं एक्स्टा डो को हम हटानेंगे मोल्ड को खोलते हैं अब ये देखो कितनी ब्यूटिफुल लग रही है ये हमारी तीन रंग की रंग बिरंगी आइस क्रीम बन गई लाल, हरा और परपल कलर अब हम लेते हैं आखरी डो ये है पिंक मोल्ड इसमें आइस क्रीम बनाते हैं चलो अब इसमें हम डालते हैं ब्लू डो नीला रंग, नीले रंग का प्ले डालके इसे हम एक ही रंग की आइस क्रीम बनाएंगे और अब हमने आइस क्रीम स्टिक लगाके इसको प्रेस कर दिया अब देखो ये बनेगी नीडी आइस क्रीम आहा यह आईस क्रीम देखने में कितनी सुन्दर है ना चलो अब इसे हम आपे रख देते हैं और फिर कलर सेम एक बार और देखते हैं नीला, पीला, परपल, नीला, लाल, हरा और यह हमारी रंग बिरंगी चार आईस क्रीम तेयार है